हेलो दोस्तो कैसे हो आप उमीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे मैं भी एक्तम ठीक हूँ तो आज मैं बनाने जा रहे हूँ आउले और हरी मिर्च का अचार जी हाँ दोस्तो अभी ठंडी खूब चल रही है और आउले का अचार नहीं खाया तो क्या खाया इस मोसम में आ आउले आ रहे हैं मार्केट में तो ये विटामिन सी से भरपूर होते हैं और विटामिन सी की कमी से ही हमें खासी जुखाम ज्यादा होती है तो आप किसी भी रूप में खाएं बच्चों को खिलाएं आउले जरूर खाएं तो ये अचार बनाने के लिए मैंने लिए हैं और ये देखो मैंने बुआयल कर लिये हैं, हल्दी डालके और अभी मैंने इनका पानी निकाल दिया है, ये थोड़े ठंडे होने के बाद इनकी कलिया अलग कर देऊंगी और ये इस तरह से मैंने सभी कलियों को अलग कर लिया है, और मैं 4-5 घंटे के लिए इसको ऐसे ही सूखने देती हूँ, छाया में ये थोड़े ड्राई हो जाएंगे, तो हमारा अचार खराब नहीं होगा, अगर पानी रहेगा, तो अचार खराब होने का डर रहेगा तो ये देखो मेरे को 6 घंटे हो गए हैं, 5-6 घंटे हो गए, इसको मैंने ऐसे ही चाये में सुखा दिया था, अब ये ड्राई हो गए हैं बिल्कुल, पानी नहीं है इसमें, अभी मैं इसका अचार बना देती हूँ तो इसके लिए मैं मसाले तयार कर लेती हूँ तो ये मैंने लिए है तीन चमच मसाले इसमें है धनिया, अजवान, सौफ और जीरा ये मैंने तीन चमच लिए है तीनों चीज मिक्स है और एक चमच सरसों और एक चमच मेथी इन सभी को थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं ताकि इनका कच्चापन खतम हो जाए और हमारा अचार खराब नहीं हो ये बहुत जल्दी चटकने लगते हैं ये देखिए मसाले चटक गए हैं वी गयास बंद कर लेते हैं और ये ठंडे हो गए अभी इसको ग्राइन कर लेती हूँ और इस तरह से थोड़े दरदरे रखने हैं ये बहुत बारिक नहीं करना और अभी इधर मैंने तेल गरम कर लिया है तेल हमेशा गरम करके ही डालने अचार में अचार हमारा ज्यादा दिन टिका रहेगा तो इसमें मैंने डाला है एक चमच सौफ एक चमच हल्दी और एक चमच मिर्च मिर्च हमारी हरी भी है तो भो ज्यादा नहीं डालेंगे और अभी मैंने ग्राइन्ड के हुए मसाले डाल दिये हैं इसी में ये थोड़े पक जाएंगे, अभी एक चमच भर के बड़ी वाली चमच मैंने नमक डाला है, नमक थोड़ा ज्यादा चाहिए अचार में, और अभी डालती हैं हरी मिर्च, इनका भी थोड़ा कच्चापन खतम हो जाएगा, ये मसाले अच्छी से पक गए हैं, और अभी ग्यास कर देते हैं बंद, और इसमें ये सभी आउले डालके, और इसको अच्छी से मिक्स कर देना है, इस तरह से मिक्स करना, ताकि हमारा कोई आउला बिना मसाले तेल वाला नहीं रहें, सभी आउले अच्छी से मिक्स हो जाएं, और मसाले अच्छी से लिपट जाएं सभी के उपर, और अब इसको एक दिन ऐसे ही रखते हैं इसी पतिले में, ताकि कल तक हमारा मसाला अच्छी से फूल जाए, उसके बाद हम जार में डालेंगे, इसको अच्छी से मिक्स करके, अभी जार में डाल देंगे तो मसाला फूलेगा, उसके बाद हमें आडिया नहीं रहेगा कि किस तरह से मिक्स करना है तो इसी में रहने देते हैं और ये अगले दिन देखो मसाले अच्छी से फूल गए अभी ये जार है मेरे पास काच का इसमें डाल लेती हूँ ये तेल मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है दोस्तो अगर आपको साल भर चलाना है तो उपर से तेल गरम करके ठंडा करके फिर और डाल सकते हैं लेकिन मैं तो ऐसे ही रखती हूँ तब भी खराब नहीं होता खूब चलता है ये अचार क्योंकि हमने सब चीज पका के डाल ली हैं तो दोस्तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है अगर अभी तक मेरा चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब करें